आइए आज हम जानते हैं तड़ित यानी आकाश से गिरने वाली बिजली के बारे में। कृपया वीडियो पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। पसंद ना आए तो कमेंट में पसंद ना आने का कारण अवश्य लिखें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दरअसल बादलों में नमी होती है। यह नमी बादलों में जल के बहुत बारीक कणों के रूप में होती है। हवा और जल कणों के बीच घर्षण होता है। घर्षण से बिजली पैदा होती है और जलकण आवेशित हो जाते हैं, यानी चार्ज हो जाते हैं। बादलों के कुछ समूह धनात्मक तो कुछ ऋणात्मक आवेशित होते हैं। धनात्मक और ऋणात्मक आवेशित बादल जब एक दूसरे के समीप आते हैं तो टकराने से उच्च शक्ति की बिजली उत्पन्न होती है। इससे दोनों तरह के बादलों के बीच हवा में विद्युत प्रवाह गतिमान हो जाता है। विद्युत धारा के प्रवाहित होने से रोशनी की तेज चमक पैदा होती है। आकाश में यह चमक अक्सर दो तीन किलोमीटर की ऊंचाई पर ही उत्पन्न होती है। चमक पैदा होने के बाद हमें बादलों से गर्जना भी सुनाई देती है। अब दिमाग में प्रश्न उठता है कि बिजली चमकने के बाद बादल गरजने की आवाज क्यों सुनाई देती है। वास्तव में हवा में प्रवाहित विद्युत धारा से बहुत अधिक गर्मी पैदा होती है। हवा में गर्मी आने से यह अत्यधिक तेजी से फैलती है और इसके करोड़ों अणु आपस में टकराते हैं। इन अणुओं के आपस में टकराने से ही गरज की आवाज उत्पन्न होती है। प्रकाश की गति अधिक होने से बिजली की चमक हमें पहले दिखाई देती है। ध्वनि की गति प्रकाश की गति से कम होने के कारण बादलों की गरज हम तक देर से पहुंचती है। आकाशीय बिजली से संबंधित पढ़ाई को फुलमिनोलॉजी कहा जाता है। दुनिया में हर साल करीब चौबीस हजार लोगों की मौत बिजली गिरने की वजह से होती है। हर सेकंड 40 बार बिजली गिरती है, मतलब दिन में करीब 30 लाख बार। ये सभी बिजली जमीन से नहीं टकराती, इनमें से बहुत सी बादलों से बादलों पर गिरती है। आकाशीय बिजली का तापमान तीस हजार डिग्री सेंटीग्रेड होता है। यह सूर्य के प्रकाश से भी गर्म होती है। वर्ष 1902 में बिजली गिरने से एफल टावर का ऊपरी हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसे बाद में पुनः ठीक किया गया। आकाश से गिरने वाली बिजली लगभग चार से पांच किमी लंबी होती है। इसका फ्लैश एक या दो इंच चौड़ा होता है। इसमें 10 करोड़ वोल्ट के साथ दस हजार एम्पीएस का करंट भी होता है। आसमानी बिजली में इतनी ऊर्जा होती है कि एक बार में एक लाख साठ हजार ब्रेड के टुकड़े सेके जा सकते हैं। अमरीकी राज्य उताह में वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में बिजली गिरने से एक साथ 835 भेड़ों की मौत हो गई थी। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में अफ्रीका के कांगो में फुटबॉल मैच के दौरान अचानक बिजली गिरने से 11 खिलाड़ियों की मौत हो गई थी। बिजली गिरने की सबसे ज्यादा संभावना दोपहर को होती है।
यह इंसान के सिर, गले व कंधे पर सबसे ज़्यादा असर डालती है। सतह चल तीन सौ बार बिजली गिरती है। यदि बारिश नहीं हो रही और बादल भी न हो तो भी आप बिजली से सुरक्षित नहीं हैं, क्योंकि बिजली तूफ़ान के केंद्र से तीन मील दूर तक गिर सकती है। हमें गिरती हुई नहीं बल्कि गिरकर वापस उठती हुई बिजली दिखाई देती है। वापस जाती हुई बिजली जो फ्लैश असल में हमें दिखाई देता है, उसकी स्पीड 32 करोड़ फीट प्रति सेकंड होती है और जो कड़कने की आवाज़ हमें सुनाई देती है, उसकी स्पीड 1100 फीट प्रति सेकंड होती है। इसके गिरने और उठने का काम दो माइक्रो सेकंड्स के अंदर हो जाता है। आकाशीय बिजली 100 मील दूर से भी देखी जा सकती है, जबकि आवाज़ सिर्फ़ 12 मील दूर तक ही सुनाई देती है। हवाई जहाजों पर बिजली गिरती है, लेकिन इसका असर नहीं होता है। वर्ष उन्नीस के बाद से हवाई जहाज़ पर बिजली गिरने से कोई दुर्घटना नहीं हुई है। अब जहाजों को खास तरह से डिज़ाइन किया जाता है। अधिकतर हवाई जहाज़ एल्यूमिनियम के बने होते हैं, जो बिजली को जहाज़ के चारों ओर फैला देता है और अंदर नहीं जाने देता है। ईंधन की टंकी को भी बिजली के खतरनाक प्रवाह से गुजारा जाता है, ताकि किसी तरह के विस्फोट की संभावना न रहे। ऐसे ही रोचक जानकारियाँ देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। पसंद आए तो लाइक शेयर करें। धन्यवाद।